हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? मैं हूँ Shaily Sharma, आपकी टीचर और आपकी सबसे अच्छी दोस्त। क्या आप जानते हो आज हम कौन सी कहानी सुनेंगे?
तो बच्चों, आज की कहानी का नाम है बेईमान दूध वाला। बच्चों, क्या आपको दूध पीना पसंद है? क्या आप भी तरह तरह का दूध पीते हैं? जैसे बॉर्नवीटा वाला, हल्दी वाला, इलायची वाला, केसर वाला। तो बच्चों, आज की ये कहानी एक लालची और बेईमान दूध वाले की है। एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक दूध वाला रहता था जिसका नाम था रामू। वह बहुत बेईमान और लालची था। उसे रोज़ एक नदी पार करके शहर में दूध बेचने जाना पड़ता था। इस कारण वह दूध वाला दूध में रोज़ पानी मिलाकर बेचता था और बहुत से पैसे कमाता था। इसी तरह पानी वाला दूध बेच बेच कर वह एक अमीर आदमी बन गया था और उसका जीवन बड़े ही आराम से बीत रहा था। परंतु उसने यह सारा पैसा गलत तरीके से कमाया था। कुछ सालों बाद जब उसका लड़का शादी के लायक हुआ तो उसने अपने सभी ग्राहकों से बकाया पैसे इकट्ठे किए, क्योंकि उसे अपने बेटे की शादी जो करनी थी। तो उसने बाज़ार से बहुत सा सामान, जैसे नए कपड़े, सोने चांदी के गहने और भी बहुत सारे सामान खरीदे। परंतु जब वह वापस नदी पार करके गांव की ओर जा रहा था तो उसकी नाव अचानक एक बड़ी सी चट्टान से जा टकराई। यह सब देखकर वह दूधवाला बहुत दुखी हुआ और रोने लगा। तभी अचानक उसे नदी से एक आवाज़ सुनाई दी। नदी ने कहा कि अब रोने का क्या फ़ायदा, तुमने जो भी पैसे अपने बेईमानी से कमाए थे वह पानी में बह गए। अब दूध वाले को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने नदी से वादा किया कि अब वह कभी भी किसी के भी साथ बेईमानी नहीं करेगा। तो बच्चों, मोरल ऑफ the story ये है कि ईमानदारी ही सबसे अच्छा गुण है। हमें हमेशा हर हाल में ईमानदारी का ही पालन करना चाहिए।
तो बच्चों, आपको आज की कहानी कैसी लगी? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और इस कहानी के बारे में अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर बताना। Okay, bye bye, take care.